बचपन में पिता की मौत, डॉक्टर बनने का सपना छोड़ 16 की उम्र में एक्ट्रेस बनी वहीदा। बॉलीवुड पर राज करने वाली waheeda rehman ने देव आनंद से लेकर अमिताभ बच्चन तक के साथ काम किया और तमाम सुपरहिट फिल्में दी। अप्रतिम सौंदर्य और उत्कृष्ट अभिनय करने वाली waheeda rehman हिंदी सिनेमा में 50, 60 और 70 के दशक के बेहतरीन अभिनेत्रियों में से एक रही हैं। खूबसूरती और बेहतरीन अदाकारी के बेजोड़ मेल से waheeda rehman लोगों के दिलों पर राज कर रही थी। क्या आप जानते हैं, इससे कई साल पहले एक शख्स उन्हें अपनी पत्नी बताते हुए उनके घर में घुस आया था। वहीदा के घर उनके फैंस की चिट्ठियों का ढेर लगता था। वहीदा को जितनी जल्दी फिल्में मिलती जा रही थी, उनके फैंस की तादाद भी उतनी ही तेजी से बढ़ती जा रही थी। एक दिन अचानक एक अनजान शख्स waheeda rehman के घर में घुस आया और उन्हें अपनी पत्नी बताने लगा। waheeda rehman के घर काम करने वाली महिला ने उस शख्स को वहीदा के कमरे में जाने से रोक लिया और उसके बारे में पूछा। वह शख्स बार-बार वहीदा को अपनी पत्नी बता रहा था, साथ ही कह रहा था कि उसने वहीदा को एक लव लेटर भेजा है जिसमें उन्हें अपनी पत्नी मान लिया है। waheeda rehman कमरे के अंदर से ये सारी बात सुन रही थी। इसके बाद वहीदा को एक चिट्ठी याद आई जो 7 से 8 दिन पहले आई हुई थी। चिट्ठी में बहुत सी बातें लिखी थी और शादी वाली बात भी लिखी थी, लेकिन वहीदा ने उस बात को ज्यादा गंभीरता से नहीं लिया था। आखिर में वहीदा के चौकीदार ने उस सिरफिरे फैन को घर से बाहर कर दिया था। आज हम waheeda rehman के मज़ेदार किस्से आपको बताने जा रहे हैं। बीते साल 2019 में जब waheeda rehman जब TV show the Kapil Sharma show में शामिल हुई थी, तब उन्होंने अपने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ी कई दिलचस्प बातों का खुलासा किया था। उस दौरान उन्होंने यह भी खुलासा किया था कि कैसे उन्होंने मजाक में पहले अमिताभ को थप्पड़ मारने की बातें कहीं और बाद में बात सच साबित हो गई। वहीदा जी ने बताया, यह साल 1971 था। अमित जी और मैं रेशमा और शेरा की शूटिंग कर रहे थे। हमारा एक सीन था जिसमें मैं उनसे बहुत नाराज थी। मैंने मजाक में कहा कि इस सीन में मुझे अमित जी को थप्पड़ मारना चाहिए। निर्देशक को ये पसंद आया और ये फिल्म का हिस्सा बन गया। गोली चली और मैंने उसे थप्पड़ मार दिया। जब शॉट खत्म हुआ तो अमित जी बोले, वहीदा जी बहुत अच्छा था।
वहीदा का जन्म 14 मई 1938 को तमिलनाडु के चेंगलपट्टू में अब्दुल रहमान के घर में हुआ। वह एक दक्षिणी मुस्लिम परिवार था। उनके पिता मोहम्मद अब्दुल रहमान एक जिला आयुक्त थे और जब वहीदा किशोरावस्था में थी तब उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मां का नाम मुमताज़ बेगम है। चेन्नई में उन्होंने और उनकी बहन ने भरतनाट्यम सीखा। वहीदा रहमान ने अपनी शुरुआती शिक्षा सेंट जोसेफ कॉन्वेंट स्कूल से की थी। वहीदा डॉक्टर बनना चाहती थी, लेकिन लगातार बीमार रहने के कारण वह अपना सपना पूरा नहीं कर पाई। वहीदा एक अच्छी डांसर थी। यह उसका जुनून था। वह अपने डांस की वजह से फिल्मों में आईं। वहीदा रहमान जी ने सिनेमा जगत में कदम रखते हुए एक तेलुगु सिनेमा रोजुलु मरई में बाल कलाकार की भूमिका निभाई। वहीदा रहमान का फिल्मी सफर वर्ष 1955 में तेलुगु सिनेमा जयसिम्हा से शुरू हुआ। यूं तो वहीदा रहमान ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत तेलुगु सिनेमा से की थी। गुरु दत्त ने वहीदा रहमान एक साउथ फिल्म में देखा था और उनकी खूबसूरती को देख ऐसे दीवाने हुए थे कि उन्होंने वहीदा रहमान को बॉलीवुड में लाने का फैसला कर लिया। गुरुदत्त फिल्म सीआईडी की अभिनेत्री की तलाश कर रहे थे। किसी समारोह के दौरान जब गुरुदत्त की नज़र खूबसूरत वहीदा रहमान पर पड़ी तो उन्होंने वहीदा को अपनी फिल्म में स्क्रीन टेस्ट के लिए बुलाया। किस्मत ने भी साथ दिया और वहीदा स्क्रीन टेस्ट के लिए सेलेक्ट हो गई। गुरु दत्त ने ही वहीदा को पहली फिल्म दी और इस तरह से एक्ट्रेस की फिल्म सीआईडी के साथ हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में शुरुआत हुई। इसी के बाद से दोनों में प्यार हुआ और उनका इश्क परवान चढ़ गया। गुरु दत्त की पहली शादी अपने जमाने की मशहूर गायिका गीता दत्त संग हुई थी और उनके तीन बच्चे भी थे। गुरु दत्त ने गीता संग लव मैरिज की थी। फिर भी वे वहीदा रहमान की खूबसूरती के आगे खुद को संभाल न सके। कहा जाता है कि गुरुदत्त वहीदा रहमान के इश्क में इस कदर डूबे थे कि वह उनके लिए खुद खास सीन्स लिखते थे। यह भी कहा जाता है कि फिल्म प्यासा के लिए पहले गुरुदत्त दिलीप साहब को लेना चाहते थे। फिल्म उन्होंने वहीदा रहमान के अपोजिट खुद काम किया। बड़े पर्दे पर एक साथ दोनों की जोड़ी को खूब प्यार मिला। कहा जाता है कि गुरुदत्त वहीदा रहमान को अपने हिसाब से चलाना चाहते थे। इन सब के बीच दोनों की शादी की खबरें सामने आने लगी तो गुरुदत्त की पत्नी गीता दत्त का दिल टूट गया। गीता पति से दूर अलग रहने लगी।
तब गुरुदत्त ने गीता दत्त को चुना और waheeda रेहमान से अपनी राहें अलग कर ली। बुरे वक्त और टूटे रिश्तों के चलते गुरुदत्त को शराब की लत लग गई। 10 अक्टूबर 1964 को अचानक गुरुदत्त के निधन की खबर आई। उस वक्त उनकी उम्र महज उनतालीस वर्ष थी। Guru Dutt की मौत ज्यादा शराब पीने से हुई या खुदकुशी से, यह आज तक नहीं पता चल पाया। वहीदाजी को काफी कड़वे अनुभव से गुजरना पड़ा। कुछ ऐसी ही मोहब्बत रही waheeda rehman और गुरुदत्त की, जो चाहते हुए भी साथ नहीं आ सके और अपना प्यार नहीं पा सके। गुरुदत्त से रिश्ता टूट जाने के बाद वह दुखी हो गई थी, जिसके कारण कमलजीत से घुलने मिलने में उन्हें वक्त लगा। waheeda rehman और शशि रेखी यानी कमलजीत यश जौहर के दोस्त थे। वहां मुलाकात हुई और फिर एक दिन शशि रेखी ने waheeda rehman को फोन करके कहा कि वह उनके साथ कॉफ़ी पीना चाहते हैं। waheeda rehman यह सुनकर हैरान थी क्योंकि उन्होंने सोचा कि अभी से कॉफ़ी के लिए क्यों बात कर रहे हैं, वो घर आएंगे तो तब भी कॉफ़ी बन सकती है। कमलजीत waheeda rehman के घर पहुंचे। कहते हैं कि एक्ट्रेस के परिवार वालों को यह रिश्ता मंजूर नहीं था। कमलजीत विपरीत धर्म से आते थे, इसलिए परिवार वाले इस रिश्ते के खिलाफ थे। वहीदा और कमलजीत एक दूसरे से शादी करना चाहते थे, लेकिन वहीदा अपने परिवार की नामंजूरी से काफ़ी परेशान थी। ऐसे में मशहूर राइटर और सलमान खान के पिता सलीम खान ने दोनों की मदद की। सलीम खान ने waheeda rehman को समझाया कि उन्हें अपने दिल की सुननी चाहिए। सलीम खान की बातों को गंभीरता से लेते हुए एक्ट्रेस ने कमलजीत में 27 अप्रैल 1974 में शादी रचा ली। उनका एक बेटा सोहेल और बेटी काशवी हुई। दोनों ही आज राइटर हैं। वैसे तो उनका वैवाहिक जीवन काफ़ी सुख से बीता, लेकिन वर्ष 2000 में उनके पति शशि रेखी की मृत्यु हो जाने से वह फिर से अकेली हो गई। इसके बाद waheeda rehman वापस मुंबई आ गई और अब भी वहीं बांद्रा में अपने बंगले में रहती है। पति की मृत्यु के काफ़ी दिनों बाद उन्होंने एक बार फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। वह फिल्म वाटर, रंग दे बसंती और दिल्ली छह जैसी फिल्मों में नजर आए।
वहीदा बेहद टैलेंटेड एक्ट्रेस साबित हुई। वह लगभग हर शैली की फिल्म में थी और उन्होंने एक किशोर नायिका से लेकर एक बुजुर्ग माँ और दादी तक सभी तरह की भूमिकाएं निभाईं। waheeda रेहमान ने अमिताभ बच्चन की माँ और मालकिन दोनों की भूमिका निभाई है। उन्होंने अदालत 1976 में अपने प्रेमी और त्रिशूल 1978 में अपनी माँ की भूमिका निभाई। उन्हें गाइड और नील कमल के लिए दो बार सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है। 2011 में भारत सरकार ने वहीदा पद्म भूषण से सम्मानित किया। बॉलीवुड की प्रसिद्ध अभिनेत्री waheeda rehman 85 साल की हो चुकी हैं, लेकिन उन्हें देखकर कोई उनकी उम्र का अंदाज़ा नहीं लगा सकता। सदाबहार फिल्म अभिनेत्री waheeda रेहमान उसी अभिनेत्री में से एक जो अपने उम्र की परवाह ना करते हुए भी अपनी जिंदगी के सपनों।